राजधानी रॉयपूर में चतिस कर रसोया संग 4 डिवसिय हरताल पर है। आज हरताल का अंतिम दिन है और अब रसोया संग अनिश्चित कालीन हरताल पर जाने की बात कह रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार, मांदिय में बढ़ोतरी किये जाने के लिए सरकार की और से कोई पहल नहीं की जा रही है जिससे आक्रोशित होकर रसोया संग अनिश्चित कालीन हर्ताल की बात कह रहे हैं रसोया संग का कहना है कि रसोया और रसोया सहाईका का मांदेय और वर्तमान में पंद्रग सो प्रतिमाह है जो सिर्फ दस माह के लिए ही देय होता है जिसके कारण अनेकों उन्हें अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है बता दे 2023-2024 के बजट में मुख्यमंत्री द्वारा केवल 300 रूपे की वृद्धी की गई जिससे रसोया संधा क्रोशित है इनकी मांद है कि इनकी मांदेय को कलेक्टर दर पर किया जाए यदि एसा नह हुआ तो आने वाले समय में संग्राज धानी राइपोर समेथ सभी जिला मुख्यालियों में उग्र प्रदर्शन करने की चेतावनी दी उग्र अंदोलन के आस्या निचित कालिन में जाबो हमना काम बंधरताल में काबर की कका हा अपन भोसना पत्र में कलेक्टर दर दुमू की ही सब है 15 दिन में मगर नवा कलेंडर डर छफ़ा है 36 गण में तेकर सती वह आभी 15 दिन नहीं होने हमर्मन के कलेंडर में कम से कम 4,4 साल होगे मगर हमर काका के कलेंडर में नहीं हो यजा जहां तक हमार रसोया बहिनीमन एकदम आकरो से 300 रुपया ना चनम उर्णा खाय बढ़ते हैं अभी बजट 17 में तो मैं वो 300 रुपया के ना सम्मान भी कर था मगर हमार मांगे स्रिफ कलेक्टर दरहवा है मैं यही बोलना चाहूंगा मेरा नाम चुम्मलाल साहू है और हम लोग रसोया मध्यान भोजन संग को पूरी तरीका से समर्थन कर रहे हैं और उसके समर्थन में हमेशा खड़े रहेंगे और इन लोग की जायज मांगो को अगर यह सरकार बचर सत्र में पूरा नहीं करेगी तो अनिचित कालिन हर्ताल इन लोग तो कर रहे हैं उसमें भी हम लोग पूरी तरीका से समर्थन देंगे और 2023 में अगर इन लोग की मांग पूरा नहीं हुआ तो सरकार को गिराने के लिए सारे लोग हम लोग तयार रहेंगे चुमनलाल साहू प्रदेश उपध्यक जीला अध्यक जूर्गे शत्तिजगर विद्धूत विभाग ठेका कर्मचारी कल्यांसे अर्जोर जूर्ण के टक कर ले नेनो जिजी संधर्ष करे अब को बहारे साथ है फारत माता की जै शत्तिजगर मातारी की जै जिनदवास जिनदवास यवास को सिढ धर का लाग की जै शक्तिजगर माताथ GOOD विद्धूत फोल और श्रच्द ए्पासब यवास थालिबादे व्ट्सी जै ऑल्र ट्legt roof एल् loaded पासफाइ जिनद जिनद आbad बासए जिनद आव Iss अधिल्जी